तो आइए अब फा वर्ण के देख लेते हैं। और आपको पता है कि ये हम नालंदा सामान्य हिंदी पुस्तक जो कि Prithvinath Pandey सर के लिए पीसीएस और आरओ के लिए आती है, उसी से वाक्यांश के लिए एक शब्दों को कवर कर रहे हैं। जो केवल फल खाकर रहता है उसे फलाहारी कहते हैं। फलने वाला या फल देने वाले को क्या कहते हैं? फलदायी कहते हैं। फल को इस प्रकार से रखना कि गलने या सड़ने ना पाए उसे क्या कहते हैं? फल फल परिरक्षण। वह पात्र जिसमें शोभा के लिए फूल लगाकर रखे जाते हैं फूलदान कहते हैं। जिस स्थान पर बैठकर जुआ खेला जाता है उसे फड़ बोलते हैं। जिस कागज पर मानचित्र विवरण कोष्ठक अंकित हो उसे क्या कहते हैं? फलक बोलते हैं। घूम कर या फिरकर सौदा बेचने वाले को क्या कहते हैं? फेरी वाला बोलते हैं। छत में टांगने का शीशा, शीशे का कमल या गिलास को क्या कहते हैं? फनूश बोलते हैं। जो ऊपर आपकी वो लगी होती है झालर, फनूश। आय से अधिक बेकार में खर्च करने वाले को क्या कहते हैं? फिजूल खर्ची कहते हैं। फल की आकांक्षा रखने वाले को फलासक्त बोलते हैं। जिसने बहुत कुछ देखा हो उसे बहुदर्शी बोलते हैं। जिसकी कामना बीत चुकी हो उसे बीत काम कहते हैं। जिसे कोई रोजगार ना हो उसे बेरोजगार बोलते हैं। जिसके जोड़ या मुकाबले का कोई ना हो उसे बेजोड़ बोलते हैं। सूर्योदय से पहले दो घड़ी तक का पवित्र समय को क्या बोलते हैं? ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। जिसे समाज या जाति से बाहर निकाल दिया गया उसे बहिष्कृत बोलेंगे। जो बहुत से विषयों का जानकार हो उसे बहुतज्ञ बोलेंगे, सॉरी बहुज्ञ बोलेंगे। वह सिद्धांत जिसमें देवता बहुत से हैं जिनकी उपासना की जानी चाहिए, तो बहुत से देवता को बहुदेववाद हो जाएगा। अनेक धंधों से संबंध रखने वाला बहुधंधी हो जाएगा। जिसकी जीविका बुद्धि या दिमाग के दम पे चलती है उसको क्या कहते हैं? बुद्धिजीवी बोलते हैं। खाने की इच्छा क्या होती है? बुभुक्षा होती है। क्या होती है? बुभुक्षा, ठीक। जिसको किसी बात की खबर ना हो उसे क्या कहते हैं? बेखबर बोल देंगे। सागर में लगने वाली अग्नि को बड़वानल बोलते हैं। एक से अधिक पत्नी रखने वाले को बहुपत्नी, बहुपत्नीत्व बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बहुपत्नीत्व। जो बालकों के लिए उपयोगी हो उसे बालोपयोगी बोलते हैं। किसी देवता पर चढ़ने वाले या मारा जाने वाला पशु क्या वाला बलि कहलाएगा। बहुरूप, बहुत रूप धारण करने वाले को क्या बोलते हैं? बहुरूपिया बोलते हैं, जो बहुत रूप धारण कर ले। जिस स्त्री के संतान पैदा न होती हो उसे वंध्या या बांझ बोलते हैं। छोटे कद के आदमी को क्या कहते हैं? बौना कहते हैं। जो बुद्धि द्वारा न जाना जा सके उसे क्या कहते हैं? बोधगम्य। बोधगम्य जिसे बुद्धि द्वारा जाना जा सके। बहुत सी भाषाओं को जानने वाला जो एक से अधिक भाषाएँ जानता हो उसे क्या कहते हैं? बहुभाषाविद या बहुभाषी। बहुत सी भाषाओं को बोलने वाले को क्या कहते हैं? बहुभाषाभाषी बोलते हैं। देखिए, बहुभाषाभाषी होता है जो बोलने वाला हो, और जो बहुत बहुत सी भाषाएँ जानने वाला हो उसे बहुभाषाविद बोलेंगे या बहुभाषी बोलेंगे। हैं दोनों बातें एक ही बातें हैं, दोनों चीज़ें एक ही बातें हैं, लेकिन थोड़ा सा कौन से शब्दों का प्रयोग करके आपसे क्या पूछा जा रहा है ये बात इंपॉर्टेंट है। आधे से अधिक लोगों को, लोगों की मिलाकर एक राय को क्या बोलते हैं? बहुमत बोलते हैं। जिसने अनेक विषयों का ज्ञान सुना और स्मरण कर लिया हो उसे क्या बोले? बहुश्रुत। बहुश्रुत का मतलब होता है सुनना, तो बहुत सा ज्ञान सुना हो उसे बहुश्रुत बोलेंगे। बुद्धि द्वारा ग्रहण किए जाने वाले जाने योग्य को क्या कहते हैं? बुद्धिग्राह्य, जो बुद्धि द्वारा ग्रहण किया जाए। जो आगे की बात सोचता हो उसे भविष्य चेता कहते हैं या अग्रचेता भी बोलते हैं।
जो भारत में रहता हो उसे भारतीय भारतवासी। क्रोध करने वाली स्त्री को क्या कहते हैं? भामिनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भामिनी। जो व्यक्ति भाग्य के भाग्य पर विश्वास करता है उसे भाग्यवादी बोलते हैं। जो अनेक भाषाओं का ज्ञाता हो उसे भाषाविद बोलते हैं। अनेक आगे घटित होने वाला क्या हो जाएगा? भावी। और जो अवश्य आगे घटित होगा उसे अवश्यंभावी बोलते हैं। भूगर्भ विज्ञान का जानकार, जिसको भूमि के अंदर की जानकारी हो, भूगर्भवेत्ता या भूगर्भ शास्त्री, जो पहले रहा हो उसे भूतपूर्व बोलेंगे, जिसका भोग होता हो उसे भोग्य बोलेंगे। भूगोल से संबंधित अथवा भूगोल का तो भौगोलिक हो जाएगा। किसी टूटी इमारत का शेष बचा हुआ भाग क्या हो जाएगा? भग्नावेश। तो भग्नावेश क्या हो गया? कोई टूटी इमारत है, उसका जो शेष बचा हुआ भाग है। घर में बालक की हत्या भ्रूण हत्या हो जाएगी। जो अच्छे भाग्य वाला हो उसे भाग्यवान बोलेंगे। दीवार पर बने हुए चित्र को क्या बोलते हैं? भित्ति चित्र बोलते हैं। भूतों का ईश्वर भूतेश, जो भूमि को धारण करता हो उसे क्या बोलेंगे? भूधर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? भूधर। ऐसा शास्त्र जिसमें पृथ्वी के स्वरूप का वर्णन हो उसे भूगोल बोलेंगे। जो पूर्व में था या हुआ था पर अभी नहीं है उसे क्या बोलेंगे? भूतपूर्व। और जो पहले नहीं था उसको क्या बोलेंगे? अभूतपूर्व। भय उत्पन्न करने वाले को भयानक बोलते हैं। यूरोप और भारत से संबंधित तो भारोपीय। खाने की इच्छा, भूख, इसको बुभुक्षा भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जिसको भूख लगी हो। जिसका भजन करने का उचित और आवश्यक समय हो, भजनीय। जिसे, सॉरी, जो भय से घबराया हुआ हो उसे भयाकुल बोलते हैं। जो भविष्य में निश्चित रूप से होने वाला हो उसे भवितव्य बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भवितव्य। दोपहर का समय क्या होता है? माध्यान्ह होता है। और दोपहर के पहले के समय पूर्वाहन, दोपहर के बाद के समय अपराह्न। जो मर्यादा के अनुरूप हो मर्यादित। मरने की इच्छा को क्या कहते हैं? मुमूर्ष। और मुमूर्षु बोलते हैं जो मरने वाला हो, मरने की इच्छा रखने वाला हो, मर जाने की कामना मुमूर्षा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा ये दो हैं, एक मुमूर्षु है, एक मुमूर्ष है। तो ये दोनों ठीक हैं उसके लिए कि जो बंदा है उसके लिए, यानी कि जिसको मरने की इच्छा हो या कामना हो उसके लिए मुमूर्ष या मुमूर्षु हो जाएगा। लेकिन जो स्वयं इच्छा है वो इच्छा क्या होगी? वो मुमूर्षा कहलाएगी। और मुमुक्ष क्या, मुमुक्ष क्या हो जाएगा? ये मोक्ष प्राप्त करने की इच्छा हो जाएगी। और मुमुक्षु क्या हो जाएगा? जिसको प्राप्त करने की इच्छा हो। ठीक, फलों का मधु मकरंद होता है। फलों का मधु क्या होता है? मकरंद। दो विरोधी मार्गों के बीच का मार्ग मध्यम मार्ग। समाज में उच्च वर्ग और निम्न वर्ग के बीच के वर्ग को क्या कहते हैं? मध्य वर्ग बोलते हैं। चुनाव में अपना मत देने की प्रक्रिया मतदान। दो, जो दो विषयों में मतभेद हो उसको क्या कहेंगे? मतभेद बोलेंगे। जिस विषय में मतभेद ना हो यानी कि मतैक्य हो तो उसे मतैक्य बोलेंगे। मतिमंद होने की अवस्था को क्या कहते हैं? मतिमांद्य बोलते हैं। मन को हर लेने वाले को मनोहर, मन को मोह लेने वाले को मनमोहक, मान करने वाली स्त्री मानिनी।
राजा के साथ अभिषेक हुई नारी महिषी, जो शराब का आदि हो, मद्यप, बालुकामय प्रदेश, मरुस्थल। मन वचन कार्य से तो मनसा वाचा कर्मणा। फिर मनपसंद या नामांकित मनोनीत हो जाएगा। मनुष्य जाति से परे क्या हो जाएगा? मानवेतर हो जाएगा। मांस खाने वाला मांसाहारी, जो कम खर्चा करने वाला हो उसे मितव्ययी या कंजूस कहते हैं, कृपण भी बोलते हैं। कमल की डंडी मृणाल, कमल की डंडी क्या हो गया? मृणाल। शीत ऋतु की वर्षा क्या कहलाएगी? महावट, बहुत इंपॉर्टेंट है। शीत ऋतु की वर्षा क्या है? महावट। शीत ऋतु से संबंधित है, इसको दो तीन बार रट लीजिए। महावट बोलते हैं शीत ऋतु की वर्षा को, ठंडियों में जो होती है। मिथ्या बोलने वाले को मिथ्यावादी बोलते हैं। मन के दुर्बल होने की स्थिति को क्या कहते हैं? मनोदौर्बल्य। मनोदौर्बल्य। मन के मलिन होने की स्थिति को मनोमलिन, मनोमालिन्य, क्या बोलते हैं? मनोमालिन्य। तो मन मलिन हो गया, गलत हो गया, गंदा हो गया। मन और उसकी आस्थाओं, मन और उसकी अवस्थाओं तथा क्रियाओं का अध्ययन करने वाला शास्त्र मनोविज्ञान। मन के किसी और प्रवृत्त होने या उससे हटने की अवस्था को क्या कहते हैं? मनोवृत्ति। कुल मिला के आपकी मन की जो वृत्ति होगी वही मनोवृत्ति होगी, ठीक है। तो वो मन किस किस ओर जा रहा है, किस ओर हट रहा है, ये चीज। मृग की सी आँखों के समान जिस स्त्री की आँखें उसको क्या बोलेंगे? मृगनयनी। जिसने मृत्यु को जीत लिया हो, जिसने मृत्यु पर विजय पाई हो, उसे क्या कहेंगे? मृत्युंजय। मेघ के समान जो गरजता हो उसे क्या बोलते हैं? मेघनाद। असाधारण मेधा हो जिसकी, यानी जिसकी बुद्धि असाधारण हो, उसको कहते हैं मेधावी। जिसकी आँखें मीन के आकार की होंगी, मीन मतलब मछली, मछली के आकार की, तो मीनाक्षी। थोड़ा और नपा तुला भोजन करने वाले को मिताहारी। जैसे थोड़ा खर्चा करने वाले को मितव्ययी बोलते थे, वैसे थोड़ा खाने वाले को मिताहारी। उसके अंदर प्रदेश या राज्य के मंत्रियों का सबसे बड़ा जो मंत्री होता है उसको मुख्यमंत्री बोलते हैं। वह स्थिति जब मुद्रा का चलन अधिक हो गया हो तो मुद्रा स्फीति बोलते हैं, या फिर महँगाई की दर को मुद्रा स्फीति बोलते हैं। किसी बात के मर्म को जानने वाला या मन की बात को जानने वाला तो उसको मर्मज्ञ बोलते हैं। और हृदय की, जिसके हृदय को चोट पहुँची हो उसको क्या कहते हैं? मर्माहत। जिसके हृदय को चोट पहुँची हो उसको मर्माहत, और मन की बात की जानने वाले को मर्मज्ञ। माया संबंधी या माया के रूप में होने वाला मायावी, जो पुष्प पूर्ण रूप से विकसित ना हुआ हो उसको मुकुल कहते हैं, और जो अभी बिल्कुल भी खिला ना हो उसको कली बोलते हैं ना। रक्षा करने वाले को रक्षक बोलते हैं। रघु के वंश को राघव, रघु के वंश का मतलब जो रघु का वंश है उसको क्या कहते हैं? राघव बोलते हैं। और राधा का पुत्र राधेय। <clears throat> जो कोई जवाब या उत्तर ना दे सके उसे लाजवाब लाजवाब भी कहते हैं। और लाजवाब वो भी होगा जिसका कोई जवाब ना हो, यानी कि जिसका कोई उत्तर ना हो। कुल लाभ पाने वाला, तो जिसको कुल लाभ पाने की चाह हो उसको कहते हैं लिप्सा।
वह व्यक्ति जो लकड़ियाँ काटकर अपना रोज़गार चलाता है उसको लकड़हारा बोलते हैं। जो पुरुष लोहे की तरह बलिष्ठ हो उसे लौह पुरुष, जिसका उदर यानी कि पेट लंबा हो उसको क्या कहेंगे? लंबोदर बोलेंगे। लोक में प्रचलित वस्तुओं से बढ़कर लोकोत्तर, यानी कि जो लोक में यानी कि जो भी किसी समय जो भी वस्तुएँ प्रचलित हैं उनमें जो सबसे प्रचलित वस्तु होगी उसको लोकोत्तर बोलेंगे। बच्चों को थपकी देते हुए सुलाने के लिए गीत लोरी पत बोला जाता है। इस लोक से संबंधित तो इसको लौकिक कहते हैं और जो इस लौकिक के पार हो दूसरे लोक में हो उसको पारलौकिक बोलते हैं। अगर देवताओं का लोक आ जाएगा तो देवलौकिक हो जाएगा। आय व्यय लेन देन का लेखा करने वाला लेखाकार बोलते हैं। वह शासन प्रणाली जो लोक द्वारा लोक के लिए निश्चित की गई हो तो लोकतंत्र हो जाएगा। जनसाधारण का गीत लोकगीत होता है। जो आसानी से पच जाए उसे क्या कहते हैं? लघुपाक। और जो कठिनता से पचता था उसको क्या बोलते थे? गरिष्ठ। लोक का कल्याण करने वाला लोक सेवी, जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त की हो उसे लब्ध प्रतिष्ठ या लब्ध प्रतिष्ठित कहते हैं, है ना? प्राप्त कर लियो तो लब्ध हो गया। जिसे सब पसंद करें उसे लोकप्रिय बोलेंगे। लोभ करने वाला लोलुप हो गया, लालसा रखने वाला लालायित, जिसके पास लाख रुपए की संपत्ति हो लखपति, जिसका इलाज ना हो सके लाइलाज। जो बात वर्णन के परे हो ठीक उसे वर्णातीत बोलेंगे। जो विष्णु से संबंधित या उस संप्रदाय के नियमों पर चलने वाले को वैष्णव बोलते हैं। ऐसी व्यवस्था करना कि बाहर के तापमान का प्रभाव भीतर ना पड़े, वातानुकूलन हो जाएगा। वह जो किसी के विरुद्ध वाक या मुकदमा पेश करे उसे वादी कहते हैं, और जो मुकदमा करे उसे वादी कहते हैं, और इस मुकदमे को जो बचाव करे उसे प्रतिवादी बोलते हैं। एक वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक, प्रतिवर्ष दी जाने वाली वृत्ति या अनुदान वार्षिकी, अनुचित यौन संबंध रखने वाला व्यभिचारी, व्यवस्था करने वाला व्यवस्थापक, जो सब में व्याप्त हो उसे विभु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विभु। अब ये जिस किसी का नाम विभु हो तो समझ लीजिए वो सब में व्याप्त है। विभिन्न प्रकार के विवादों में फंसा हुआ विवादास्पद, जो इंद्रियों का दमन ना करे उसे विषयासक्त बोलते हैं। ठीक है, यानी कि वो विषय में आसक्त है। जो विषय में आसक्त है तो वो विषयों का दमन नहीं कर रहा है, तो इसीलिए इंद्रियों का दमन ना करने वाले को कहते हैं विषयासक्त। जिसका विश्वास किया जाए उसे विश्वस्त कहते हैं। ठीक है, जिसका विश्वास किया जाए उसे विश्वस्त बोलते हैं। वीणा है जिसके हाथ में वह देवी क्या है? वीणा पाणी है। विदेश का या विदेश में होने वाला तो वैदेशिक हो जाएगा। जो विधि कानून की दृष्टि से ठीक हो उसे वैध बोलेंगे। किसी विषय का विशेष जिसको ज्ञान हो उसको क्या बोलेंगे? विशेषज्ञ बोलेंगे। जो बढ़ रहा हो उसे वर्धमान कहेंगे। जो निरंतर कई वर्षों से चलता रहे या होता रहे उसे क्या कहेंगे? वर्षानुवर्ष, है ना।
बसंत पंचमी के दिन मनाया जाने वाला उत्सव क्या कहलाएगा? बसंत उत्सव कहलाएगा। जिस कन्या का विवाह कर देने का वचन दिया गया हो उसे क्या कहेंगे? वागदत्ता कहेंगे। कन्या का विवाह कर देने का वचन देने की रस्म को क्या कहते हैं? वागदान कहते हैं। तो देखिए, रस्म को वागदान बोलते हैं और जिस कन्या का विवाह कर देने का वचन दे दिया गया हो उस कन्या को क्या कहते हैं? वागदत्ता कहते हैं। ठीक है। <clears throat> और इस रस्म को, यानी कि इस रस्म को, इस प्रोसेस को वागदान बोलते हैं। वंश में उत्पन्न व्यक्ति को वंशज बोलते हैं। जिसके हाथ में वज्र रहता है उसे वज्रपाणि कहते हैं। बचपन या जवानी की उम्र के बीच की संधि वयः संधि होती है। जिस स्त्री का पति जीवित हो उसे जीवित ना हो, सॉरी, उसे विधवा कहते हैं। जिसका जीवित हो उसको क्या कहेंगे? सधवा कहेंगे। जिस पुरुष की पत्नी मर गई हो उसकी, उसको विधुर कहते हैं। जिसको पत्नी का साथ ना हो उसको विपत्नी कहते हैं। पत्नी साथ में हो तो सापत्नी बोलते हैं। योग या मिलन ना होने की अवस्था को क्या कहते हैं? वियोग कहते हैं। अनुरक्ति ना रहने की अवस्था को, मतलब कि जहाँ प्रेम ना हो, भाव ना हो, वहाँ विरक्ति हो गई। वरदान देने वाले को क्या कहते हैं? वरदाता कहते हैं। विरोध में विरोधी हो गया। किसी पदार्थ या राज्य का दूसरे पदार्थ में राज्य में मिल जाना को विलय बोलते हैं। भले बुरे की पहचान जिसको हो उसको भैया विवेक होगा। किसी मामले के खिलाफ दिया गया मत क्या हो गया? विमत या टिप्पणी। विमत या टिप्पणी किसी मत में अगर किसी मामले में दिया गया मत हो। एक से अधिक बातों में से कोई एक बात तो वो विकल्प हो जाता है, ऑप्शंस होते हैं। वस्तुओं की बिक्री करने वाले को क्या कहते हैं? विक्रेता कहते हैं। कानून का रूप देने के लिए प्रस्तुत किया गया प्रस्ताव या मसौदा क्या होता है? विधेयक होता है, जिसको बिल बोलते हैं। जिसे जीत लिया गया उसे विजित बोलते हैं। जिसकी जानकारी बहुत अधिक हो उसे विज्ञ कहते हैं। लोगों की जानकारी के लिए पत्रों आदि में प्रकाशित बात सूचना को विज्ञापन कहते हैं। जो स्त्री विद्वान हो उसे क्या बोलेंगे? विदुषी बोलेंगे। ये यहाँ देखिए, वाणी का विकार क्या कहलाता है? वांग्मय बोला बोला जाता है। वाणी में अगर कोई विकार हो, कोई समस्या हो तो उसको वांग्मय। अब वांग्मय कैसे लिखा जाता है ये आप जरूर देख लीजिए, है ना। किसी वस्तु या विषय के अंगों को अलग-अलग करने करके देखना तो उसको विश्लेषण बोलेंगे, यानी कि किसी विषय वस्तु को अलग-अलग करके डिटेल में देखना। काम के लिए अनुपयुक्त समय तो वृथा समय, उपयुक्त नहीं है, अनुपयुक्त है, है ना, मतलब कि जो सही समय नहीं है तो उसको वृथा समय बोलेंगे। दूसरों के कार्य में विघ्न डालने वाले को विघ्नकर, विघ्नकर्ता बोलेंगे। जो वंदन के योग्य हो वंदनीय, विदेश में रहने वाले को विदेशी बोलते हैं। जो व्याकरण जानता हो उसे व्याकरण बोलते हैं। ये देख लीजिएगा व्याकरण, ठीक है, कई बार आया हुआ है और इंपॉर्टेंट भी है। जो विज्ञान को जानने वाला हो वैज्ञानिक, व्याख्या करने वाले को व्याख्या व्याख्याता, जो वेतन पर काम करता हो वैतनिक, जिस स्त्री की संतान न होती उसे वंध्या बोलते हैं। जो पुरुष का विवाह हो चुका हो उसे विवाहित, स्त्री को विवाहिता, तारों से भरी रात को बोलते हैं विभावरी।
जो व्यक्ति अधिक बोलता है उसे वाचाल बोलते हैं। पुरुष के पास विद्या हो उसे विद्वान बोलते हैं। जो कानून के अनुकूल हो विधि सम्मत, कानून के प्रतिकूल होगा तो विधि विरुद्ध। विशेष व्यक्ति से संबंधित होगा तो उसे व्यक्ति विशेष या व्यक्तिगत या व्यक्ति मूलक बोलेंगे। लेना देना, आदान प्रदान करना विनिमय हो गया, है ना, ट्रेड जिसको हम कौन सा सिस्टम, बार्टर सिस्टम, है ना, वस्तु विनिमय। तो वनस्पति का आहार करने वाले को क्या कहते हैं? वनस्पत्याहारी। एक स्थान पर केंद्रित शक्तियों या अधिकारियों को बांटने को क्या कहते हैं? विकेंद्रीकरण। मतलब कि जहाँ पर एक जिसको डिसेंट्रलाइजेशन बोलते हैं वही विकेंद्रीकरण। बाल्यावस्था और युवावस्था के बीच को वयसंधि के बीच के समय को क्या कहते हैं? वयसंधि बोलते हैं ना। जो जो विश्व प्रसिद्ध हो उसे विश्वविख्याता, विश्व प्रसिद्ध, विश्व विश्रुत, वसुदेव के पुत्र को वासुदेव बोलते हैं। जो अपने धर्म के विपरीत आचरण करता हो उसे विधर्मी बोलते हैं। जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वसनीय विश्वास पात्र, कानून द्वारा प्राप्त होता है विधि प्रदत्त। विधि विधि प्रदत्त मतलब कानून के द्वारा दिया गया तो प्रदत्त हो गया, तो विधि प्रदत्त। बिजली की तरह तीव्र वेग से विद्युत वेग, जिसमें किसी प्रकार का विकार ना हो उसे विकृत बोलते हैं। जिसका कोई अंग बेकार हो उसे विकलांग बोलते हैं। तो अब ये वा तक यहाँ तक कंप्लीट हो गया। शाखा अगले वीडियो में देख लेंगे, अदरवाइज वीडियो लंबा हो जाएगा। Thank you.